लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और ड्ल आइकुन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेस्ट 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 आइकुन को सब्सक्राइब करें रेटना रेटना I never really know what's going on Look at me sometimes like all you want to do is run Zheng Мы straightforward Hear Me On Hear Me On Hear Me On If all the things you never showed There are the things I want to know Secret star अज़ को डिली की नाइटी बंबाइट अन्यूक। तरड्सिएंट, आपको उट अन्यूक। झालन की बड़ाराइट विल्ली की नाइटी बंबाइटी चीजरी शन्यूक। किने अजक घ्राइट बढ़ फैले इप्लें पॉपने टेरीकोट मैग से खेंगे में तना चैंब इतना सश्था नी मिलेगा बोलियु वेंजी क्या प्राइज इस मेक्सी की? सिर्फ असी रुपैर. कम नी करोगे? नहीं में जी इस मेरा पांच रुपन उनाफा है. बहुत महेंगी है. पॉपलेन, कॉटन, टेरिकोट मेक्सी, पॉपलेन, उससे अच्छा माल हैं उन सब. लखनव की चिकर है, उस पर बूंदी है, हैदराबाद की. कॉडियों का भाव बेच रहा हुआ है. कितने में दोगे? अरे बोला ना में में साब कॉडियों के भाव. बगलवाला असी में द जगरवाली खुफचुरस सी ग्रहत सो डूंगा. क्या जम रही है, ओरिजिनल होंकोंग की है, शादी हो गई? जी हाँ. तो फिर क्या रात को साब देखकर बहुत फुश होंगे? बिलकुल लाइट है. कितने में दोगे? 135, कॉडियों के भाव. अरे में साब, 70 ये और 135, 205. 205? अरे चलिए, आपको 200 में दिया. हाँ, क्या है वे, इंपूरेट भी देशी में डाल की देना पर. पॉपलें, पॉपलें, कॉटन मैक्सी. मैंजी, गई? यार बेपन, वही मैक्सी उसे मुझसे लीनी तुसे लिए, तेरा मुनाफा तो जादा होता है मुझसे. हाँ, तो आईवान, कोरिया, होंग कॉंग, सिंगापूर, दुबई. चल भे, हफ्ता निकाल. हाँ, साथ, लीजिए. अबेवे, चिकने, चल हफ्ता निकाल. कैसे हफ्ता भई? ये बताना पड़ेगा क्या? क्यों भे, ये इधर नया आया है क्या? हाँ, जम्बू दादा, नया है. पुन को हफ्ता दिये बगएर, इस भुटबाद में कोई दंदा नहीं कर दखता हूँ. ये ये लए बेपन, नहीं देना. क्या भोला भे, तिरे दिन भर गए है क्या? अरे, क्या बात है जम्बू दादा? कुछ नहीं हवालदार, ये भूतनी का बहुत अकड रहा है. तुम आगे बढ़ो, मैं भी इसकी अकड निकालता हूँ. इस वक्त नहीं, पबलिक देख रही है. तुम मेरे साथ आओ. आओ. तुस्से तुम्हा बाद में निपड़ता हूँ, फूसनी के. अबे वे हरिस चंद्र, ये भरिस्टाचारियों के दुनिया में धंदा करना तो अब चलना यार. ओ मैडम, हम फुक पास वाले कोई कीड़े मकोड़े नहीं है. देख कर अपने गाड़े का तरवाजा खोले करो. क्या है कि आपका सुन्दर रूप देखाना तो नजरे में धक से जम गई है. तब तो दो मिनिट यहीं रुकी रही है, ये सुन्दर रूप फिर आएगा आपके सामने. क्या बात करें? सुनिये, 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 बाहर जाने की कोई जरूवत नहीं है, छेड़ने वाला अंदर ही है. बंदर है, बंदर की शिकायद लेकर आती है जरे पास, बंदर नहीं होता ही है. आप आप, हरकते बिल्कुल बंदर जैसी है. समझे ना तुम? जी, लटक रहा है. देखो, बंदरों की छेड़शा से डरा नहीं करते. समझे, अब जाओ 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 धंदे का टाइम हो रहा है. पापा, मुझे 200 रुपय दीजे, अपनी सहलियों को पिक्चर दिखानी है. अरे तो, दो रुपय में बंदर का तमाशा दिखाओ, 200 रुपय क्यों वेस्ट कर रही हो? ओहो, पापा, मैंने पिस एहलियों से प्रामिस किया था. मैंने सारा कैश बैंक में डाल दिया है. लेली जी. जिया किया मत. लेली जी. रख लीजी, सेट जी कही है. Thank you. बेपन. मिधरा, वो मेरी कोई टीजोरी नहीं है. उसके सामने रुपया निकालने की क्या ज़र हो थी? गलती होगी, सेट जी. मेरे हिसाब में लिख लिजी. अगले तवार को एडवांस है. ये कितने है? 900? 1100. 200? अचा, ठीक है. मेरे जी, इनको सामान दे देना? जी, मिरवानी. जरा करन का ख्याल लगना सेट जी. जाना. तुम्हारा क्या है? 260. 260? जैसी जैसी बिक्री होगी, हिसाब चुकासर होगा. लो, हर बार हिरनी जैसी भागी आती हो. ये भी कोई धंग है पिया मिलन को आने का? तो फिर कैसे आया करूँ? माशुकों वाली चाल से. लहराती, बलगाती. तब तो पहुंचने में आधा घंटा और लगेगा? तुम्हें और इंतजार करना पड़ेगा? मैं तो तुम्हारा इंतजार योग-योग कर सकता हूँ. इसमें भी एक मज़ा है. मुझसे तो सबर नहीं किया जाता. इसलिए दोड़ी चली आती हूँ. तुम कैसे कर लेते हो इंतजार? बस कर लेता हूँ. कैसे? इसलिए के बेहत प्यार है तुमसे. कितना? अब यह कैसे बताओ कितना? कुछ तो बताओ ना, कितना प्यार करते हो मुझसे? जब तुम दूर रहती हो ना, तो इतना प्यार करता हूँ तुमसे. और जब मैं पास रहती हूँ, तो कितना? इतना. इसी तरह प्यार किये जाओ, करन. भगवान करे, हम कभी जुदा ना हो अगर आज आप नहीं आते हैं तो मैं यह शहर छोड़कर ही चला जाता क्यों? जब आपके हाद से बूनी नहीं होती है तुम्हेरा तु दिन ही ठीप नहीं जाता सच मालू, मेरा तु धन्दा ही चौपट होने बारा था हुकम तो करो, क्या तू? बॉटी तन्मन से सेवा कुणा आपका साइस थर्टी फॉर आपको कैसे मालू? देख करी ताल लिए इस बार तु मैं आपको इंपोर्टर ही पैना हूँगा क्या है कि मालिवका जी के लिए छेल आया था उसमें से एक आपको दूगा कौंसा रंग मेरे खाल से लाल अच्छा रहेगा कितना प्राइज है? कैसी बात कर रही है आप से प्राइज लोगा लागत है 105 बस बैंटीज भी है इंपोर्टेड वो नई हीरोइन आई है न वो इसकी हेर ड्रेशन ने मंगाई थी मैडम ने योगी शूटिंग पर अभी तक आही नहीं मापकी जी आप तो जानती हूँ आपके हाँ से बोनी हो तो मेरा दिन अच्छा निकलता है यह तो रात बर सूचता रहता हूँ बहुत सारी बातें करना चाहता हूँ आपसे कल आप तो बहर को समंदर के किनारे आजाए तो फिर बहुत सारी बातें करूँगा आएंगी न अगर आप नहीं आए तो मैं समंदर में कूट कर जान दे दूगा मुझे तहरना नहीं आता सच सबस्ट कितने के दिया है? पांच रुपे की है पांच रुपे? अच्छा हाई मार डाला क्या महक है जुल्फों में तुम? कभी अपने गद्राए बदन की महक भी लेने दुरानी कब से मरता हूं तुम पे? अच्छा कब तक बचती रहोगी रानी? मंदिर गया था सोच आपके लिए पर साथ लेता चलो यह कहिए ना क्यों बुलाया है? बताने की ज़रूद है क्या मत बताइए मैं जाती हूं आप तो खाम खाम बोरा मान दे बैठ तो जाए माप कीजिए आपको रोकने के लिए मैंने छू लिया बुरा तो नहीं माना चोटे चोटे कंकर अंदर बुरा तो नहीं माना यह महक आपके बालों से आ रही है ना बुरा तो नहीं माना कुछ तो बोलो ना कब तक मुझे यूही देखते रहोगे जी चाहता है तुम्हे समेट लो अपने अंदर मन में बसालू तुम्हे समझ में नहीं आता कैसे इस मन की तसल्ली करूँ जैसे जी चाहे तसल्ली कर लो छोड़ो मुझे तुम हाथ से बुजरने लगी क्यों रोकती है अपने आपको मिटा दो सारी हाथे यह सब ठीक नहीं है वेपिन मदू और पास आओ और कितने पास इतने पास कि हम एक हो जाए तुम तुम न रहो मैं मैं न रहू मैं हम समाँ जाए एक दूछे कहा चला गया आ थक्षी जाओ केहा चला गया फैल्शे आपको एड़ो देखे में तो डून कहा यहाँ रहाऊ शाओ लग रहा वे बहुन अ कार्म क्या हो दो जाने चोली में क्या छुप गया इस दिन के नहमें दूबने से बचा लिया मदू दूबने से? आप मदू पागल पर हम दोनों पर सबार था ब्याज से पहले अगर कुछ हो जाता, तो मैं अपनी ही नजरों में कर जाता तुमने शादी से पहले लूट लेया मुझे अरे क्या आगी सिपडी बाते कर रहे हूं जवान हो, जवानी के मजे लूटो वो ही नी थी उस बेपिन के साथ हाँ जम्बू दादा, साला उसकी चोली में हट डाल रहा था अभे बिनी के वलादे साथ उस्ताद, क्या निशाना है? बस इता सही फाचा रही है साथ, मैं तो आपको दे रहा था आपने निया, फिर से गुसर गुसरेड़न के क्या था ये लो लो, लो लो असे लो करन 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 के लो अगले महिने का एड़ास भी ले लो अगले उस्ताद, आपक्यो माला अराम भूर, तुने मौहिनी की चोली में हाथ डालने की हिम्मत कैसे की? मुहिनी माफ कर दिए उस्ताइग मुह से भूल हो गए मुझे वालुम था कि वह आपकी राखिए आप तेigration पॉर्टго ज़हुतू कबाट देए उस्ताइग है आफ ए hai है अ किह आप हैघ है are modern happy अ है weighs इसंदरण् कवार्ण ताल ुभी थे अ सथ अ हर रहे है हुआ सबने, बठाट कैंप साल ओ ! के परेदी है साल कशकर वाल प्राम पाल तेर! मंगे रर allegedly र पल्हा प्रॉकर बषा पैसे छीनना था इस बेक्टर साब बंद कर दो साले को वैसे यार तू है कमाल का आदमी हाँ मेरी जिहान बचाने के लिए अपनी जान खत्रे में डाल ले भूल जाया सब नहीं रे तुझे नहीं भूल सकता अपने माबाब को तो भूला दिया मगर तुझे नहीं भूलूगा कैसा आदमी है रे तू तू अपने माबा को भूल गया वो थे ही इस काबिल जब से हो समादा उन्हें सिर्फ जगरते देखा अरो साला हंगामा एक दिन मेरी माँ गुस्से में आ गई असारी में आग लगा कर चल मरी थोड़े दिन के बाद ही मेरा बाप मेरे लिए सौते ली मा ले आया सौते ली मा मुझ पर जुल्म ढाने लगी अगर मेरे बाप ने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया उस साले पक्के मतलब भी थे बिबिन कवस कब उनी मा को तो गाले मत दो अगर उसको मेरी परवाह होती तो साड़ी में आग लगाने से पहले अपने छोटे से बच्चे के बारे में तो सूचती उस आग में मासूम जिंदगी चुलस कर राक हो गई इसलिए आज मैंने अपनी जिंदगी का उसूर बना लिया है कि सिर्फ अपने लिए जीओ और किसी साले की परवाह बन करो मेरी जिंदगी में कही आते हैं जाते हैं मुझे कोई फर्क नहीं पर था बड़े कठोर हो चुके हो इतना कठोर भी नहीं आज तुमेरी जिंदगी में जिस तरह आया है कभी चाने नहीं दूगा और नहीं जाता दिन तक उस कड़क फर्ष पर सुने दूगा आज से हम धंदा मिलकर खरेंगे नहीं करन नहीं अब और माल उठाने के लिए कोई दूसरी दुकान देखो मैं तुम्हें उधार नहीं दे सकता अरे क्या नहीं पकड़ो तो यह ठीक है देखो सेट क्या है कि मैं और करन अब मिलकर धंदा करेंगे भागी दारी में तू जाना यार माल उठा देखो विपिन यह घूंगा बसंद तुम्हारा कहीं दिवाला ने निकाल दे आरे क्यों चिंदा करते हो सेट इसको ऐसे दंदेगुर सिखाऊंगा कि आपका दिवाला निकाल देगा पापा पापा दोसर उर्पे निकालिए मैंने अपनी सहली से प्रामिस किया उन्हें आइस्क्रीम खिलाऊंगी तू फिर आ गई दोसर उर्पे मांगे वो भी आइस्क्रीम के लिए बिलकुल नहीं मिलेंगे क्या क्या करना सेट जी मैं आपके पापाओं पढ़ता हूं मेरी कमाएं में से इनको डोसर उर्पे देल जी तुमारी कमाएं में से? क्या है कि आज इनकी वज़े से मेरा 400 उर्पे का फाइदा हुआ किसकी वज़े से? सेट जी राट ये मेरी सपने में आई थी ये लो 200 उरुपे आईस्क्रीम खाव तेंक्यूू। मैंशन नॉट। अच्छा। यह मेरी बेटी के सपने तुम्हे कबसे आने लगे। पहली बार। क्या है कि आज से पहले तो देवी देवता मेरे सपनों में आया करते थी। कल लाथ देवी का रूपधर के पहली बार आई है। समझ भी नहीं आया, यह कैसे हो गया। मैं बराबर समझ रहा हूँ। जाओ जाकर अपना सामान उठाओ। महीं दार्लिंग। तो करण उठा रहा है। अश्यू जी। फप्लें। लूट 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 लीआ, भादार लूट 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 लीआ। प्राणी, प्यार के मज़े लूठेंगे, शाम को धन्दे के बाद पिपिन, क्या हुआ? तुम से कुछ बात करने है तुम कुछ उत्री-उत्री से लग रहे हैं क्या बात है? मैरी मोनी डारलिंग मैं बहुत खुश हुआ तुम चिंता मत करो मरते मरते दम तक मत माना साथ दूंगा आभी तुम घर चली जाओ शाम को चार बजे महीं मिलेंगे तुम घर चली जाओ दोपहर बहुत है जाओ ना जाओ मोहनी रो मत मेरी चान देखो रोने से तबियत खराब होती है मैंने बुलना सब ठेक हो जाएगा मेरा दिल नहीं मानता विपिर तुम मुझसे ब्या क्यों नहीं कर लेते ब्या करूंगा जरूर करूंगा मगर अभी नहीं अभी तो चार बाइचार के खोली में रहता हूँ मेरा आर्मान है मैं अपनी चान के साथ शादी करके एक बंगले में चाहूँ बंगला ना सही फ्लैट तो हो चाहे वन बेडरूमी क्यों ना हो मैं अपनी चान की ये इंसल्ट नहीं कर सकता कि शादी के बाद मैं उसे एक खोली में लेकर चाहूँ इसलिए तो डॉक्टर के पास लेकर आया हूँ डॉक्टर, मर्द है क्या? छे, औरत है तुम पर मैं किसी पराई मर्द की नजर पढ़ने दूगा कभी नहीं आजाओ अब अंदर चल गए आ गए तुम? अरे कहा थे अब तक श्रीमा नाजिक? अरे यार, उसी जमेलें भसा हुआ था पहले मोनी को डॉक्टर क्या लेकर गया फिर घर पहुचा आप लॉटा तो आखिर अपने होने वाली अवलाद का कतल करा है जजबाती मत बनो कतल उसका होता है जो पैदा हो चुका हो और जब तक बीच पौधाना बने काटने का अलजाम नहीं दिया जा सकता है एक बात बताओ विपिन जब तुमारा शादी का इरादा नहीं होता तो तुम लड़कियों की जिंदगी से क्यों खेलते हो जिंदगी के साथ खेलना वेलना सब घिसे पिटे डायलोग है दोस्त जवानी खेलती है जवानी से और उस खेल के मज़े दोनों लेते हैं कभी ये भी सोचा है लड़की प्रेम के लिए भी खुद को तुमारे हवाले कर सकती है अरे मर्द को भासने के लिए उस वक्त हर लड़की यही कहती है तुमारी मधूने भी यही कहा होगा नहीं पिल्कुल गलत ख्यार है तुमारा हम दोनों तोसे प्यार के मज़े लेते हैं वो नौबत कभी नहीं आएगी जब मुझे मधू को डॉक्तर के पास ले जाना पड़े अरे तब तो तुम दोनों जवानी में ही बुड़े हो गयो यार हमारा प्यार तो बुड़ापी में जवान रहेगा मगर तुम जवानी में ही बुड़े हो जाओगे विपिन हमारा आजिसे पहले कभी किसी ने किया थेशा प्यार ऐसा हमारा प्यार प्यार हमारा चीक कार कल झकार lotta aaf चीक किसी औरे ही किसी किक कार सर्सार येसा हम आरा ये उरू हम आरा येसा आरा प्यार हो, प्यार हमारा प्यार सुर्ज में आजब न हुजाला, फुलों में तीना खुश्पूर इन सांसों में तबसे है तू, तबसे है मी त्यार शुरू कल ये दुनिया होंके नहों पर होंगे जुदा ना हम, कम होगा ना प्यार हो, ऐसा हमारा प्यार कम होगा भना पता प्यार कि कNo more ढर आयार कП आ कि मांदेसे लिक अरच प्यार क美味 जुद थर प्यार को थे कि देश परे रचार मुश्क पी जायर बाख onboard बिना बे रंग पहार, जीवन में कोई रंग नहीं आए बहारे जाए बहारे बदली मौदा, बदली नाए प्यार, ऐसा हमारा प्यार ऐसा हमारा प्यार, क्यार हमारा प्यार बिना प्यार क्या जहां में तुझ में मेरे दौनों जहां तेरे लिए जीना यहां है तेरे लिए जाएगी जाए प्यार की दुश्मन दुनिया क्या है दिसमत से भी हम क्यां में तुझ में दुझ में तुझ में रूग vioति के कि रहते गिरे न Nee black झाला यहाएएए़ तुझ में तुझ प्रेया कम एप buy हॉपा! हवालात से चूट आया हूँ तुझे नर्ख में पहुचाने के लिए मगर उससे पहले तेरी ये माशूक मेरी बाहों में नंगी तरफाएगी और तू उस्वर का नजारा करेगा कम नेट लात से चूरनाइई नायै करार नाय करार Neee! Kalaaaaaa! गजज इस प्राफ यज़ जुज इस प्रु नज़ कोही दो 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 कि अज़ कोई दो कि अजसो कि अम przysz प्रु़ जाओ कि अज़ प्रु़ कि अज़ ज़ हो तिश इफ एकिर थसे क्रेंटे agree उधर आजुझाजे इा पूकिर द थमना न तक फटरिज आड़ मेड़ ठ insights उद्युझ किर उससा सबिद दिन सबหाप है यद चीव हैॲुक है है öglich प्रुब प्रुब ह Nev प्रुब मजू, मजू, मजू मजू, मजू थाचा, मजू इसमाचे जाप, हमें एसमटर लेगे जलिए हमाल, जल्दी केजी रखने साब, जल्दी मजू वटाक साब जल्दी आप यही उप है मौत ही मुझे तुमसे नहीं चीन सकेगी मर के भी मेरी आत्मा हमेशा तुमारे साथ ही रहेगी मुझे तेरी आत्मा बात्मा नहीं चाहिए मुझे तू चाहिए तू जीती जाती तू और तोच से पहले तू मैं मरूंगा अरे बड़े आए पहले मरने वाले पहले मैं मरूंगा नहीं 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 ठोट साथ ठोट सा मदू ठीक है ना I am sorry Mr. Karan कर दोट साथ कर दोट साथ तू ही नहीं तो क्या है जहां में तुझ में मेरे तानो जहां में ए ट help ते लिए पैजिए तुक्या हैए ते जाएगी जाएगी जाएए कै को दुश्मनो दुनिया आ है पसमसे हम मामी दिन आरू आरू एचा हो जाल यद या यान्यान वित लिए क्यों सिटी है यान मंदम्यान यान यान मां यान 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 मंदम्यान यान हुआ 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 है करोचा लाए तु अए थूपके मर जाएगा पखले अभे शटक क्या क्या मर जाने दो मुझे दो मर जाने दो अभे तभी नहीं मर गया था यब तरह माबब तो जाके लए टोरके चल्बसे थे तुझे मालूम था कि तेरी जिन्दगी मदू यसे लड़की आएगी? अबे बोल, तुझे मालूम था क्या? आई न, इसलिए आई कि तुझे जिन्दा रहा? अरे बगले, अब तो क्यों इस खुबसरा जिन्दगी से मूँ मोड़ता है? देख, तेरी अंधिरी दुनिया में फिर से उजाला करने के लिए कोई और मदू चलिया आएगी? नहीं विपन मेरी जिन्दगी में मेरे दिल में मदू की जगा और कोई लड़की नहीं ले सकते हैं अरे यार, अभी तेरा जखन ताजा है, इसलिए तुझे तुझे रहा है लेकिन वक्त हर जखन को भर देता है नासूर नहीं भरता कभी विपन तुझे अबे यार ये नासूर है या जखन मुझे तो वक्त बताएगा वैसे इन दोनों को ठीक करने का इलाज मेरे पास है चल तुझे तुझे मत कर अब नहीं इतनी राज गए तुम मुझे मंदिर में लायो विपन में इन देवी देवताओं के इतना नहीं मानता हूं जितना तू मानता है इसलिए इनके सामने कसम कहा कि तुझे रहेगा और मुझे दोस्ती निभाएगा बड़ा जिदी है तू ठीक है जिन्दा रहने का वायदा तो नहीं करता हूँ, अपने हाथ तो जान नहीं दूगा, कितने दिन जिन्दा रहा, विपिन के साथ दोस्ती निभाँगा, बस, अरे ये होई ना बात, मेरे माठी के शिर, चल कली लग जाओ, इस लब चलते हैं, अरे चलना ये तो खुले ही रहें अबे वो कसम खिलाने का मंदिर था और ये गम भुलाने का मजर्याल है, आजा, अरे जारकन, एक संत्रा, एक सोडा और दो गलास, दो गलास क्यों, अरे बैचना, अरे मैं शराब नहीं पीता हूँ विपिन, तो आज पीले इससे गम फुर हो जाता है, अरे विपिन, मैं नह नहीं पीता हूँ भई, मिले कुछ ठंडा लिया बस, अबे लल्ला, नीमी की घुट्टी समझ के पीले, इससे फोडा पुंसी, जखम नासूर, सब साफ हो जाता है, तो पागल है, मैं नहीं पीता हूँ यार, अबे अकम बखास, तुझे मधू की कसम है, पी, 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 अब तेरा साथ मिल गया है, अब हम मिलके धंदा करेंगे, कल चलेंगे शोलापूर, और वहां से कपड़ों की जरा बड़ी एजंसी ले कराएंगे, तक दिना दिन, दिना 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 आया, अबे उदर कहा जा रहे है, ये फर्स क्लास है, उदर चले, तुझे तुझे क्यो अरे घोषना, सामान सीर्गे नीचे डाल, अब जर अख्ये सकके बैट, हाँ अड़, अड़, आदे, अड़, अड़, तमाल सबल वए, ये क्या है, बाबा, बाबा, क्या ओ बाबा, तबय तो ठीक ने बाबा, बेटा, बेटा, पानी, पानी, पानी ये लिजी बाबा आराम से, आराम से बेटा, कोई, कोई, कोई डॉक्टर करन, तू जाके कहीं से डॉक्टर का इंतिजाम कर, मैंने देखता हूँ मैं आया बाबा बाबा, ए बाबा, परेशान मत बाबा, सब ठीक हो जाएगा बाबा लेजान लेजा ये परेखत rap ये लेखता लेड़ हाई दक्साम हाई आप लोग पुलिस को खबर कर दीजिए पुलिस यहां जी जी चलो चलो तुम लोग काई को फीर लगा रखा है यहां पर आप लोग पंचनामे पर साइन कर दीजिए और नीचे अपना पता लिग दीजिए है और ने वाले के सामन क्या है जी माई यह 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 अबलाक समय लेलो जंग ली कहीं के नरम बिस्तर की आदफ डाल अभी तो सर्फ ओफ फलैट लिया है उसके बात बंगला लेंगे फिर बड़ी सी दुकान लेंगे अभी बहुत आगे बढ़ना है बहुत बऊत आगे बढ़ना लिए कितना ही आगे बढ़नो धोस्त अंत में तो कड़क बिस्तर भई जाना है लकडियों के चिताप पे अयययो दिवा मेरी मत मारी गई थी जो मैंने इसको पीना सिखाया इसको लेने के बाद भी निराशा की बात करता है तेरी ये दवा बैसरे यार मेरे दिल का नासूर कभी नहीं भरेगा आरे भरेगा देवदास, जरूर भरेगा जखम है ना, जरा मरहम लगाने वाली कोई आने तुझे तेरी तेरी जिन्दगी क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? आये, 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 आये ना अहो भाग्य हमारे जो आप हमारे यहां पधारे आप यहां कहीं फड़ास फड़ास में रहती है, मेरे मतलब ऐसे मिलने जोले से प्रेम भलता है जी नहीं, मैं काफी दूर रहती हूँ वैसे आप दोनों विपिन और करण है ना? वो करण है, मैं विपिन हूँ यही तो खुशकिसमती है हमारी कि आप दूर रहकर भी हमारे बारे में जानती है आई, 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 आप यहां, बैठिए थांक्यू मैं जान सकता हूँ कि आपको मेरा नाम कैसे पता चला? जी, पुलिस टेशन से जी? जी हां, वहां से आपका नाम और बुराना पता मिला उस बुराने पते पे गई तो चॉल वाले ने कहा कि कल से आप इस फ्लेट में रहने को आए हैं मगर आप है कौन? और पुलिस तक हमारी टोह लेने के लिए क्ली क्यों गई? यह जानने कि जब पिता जी का हाट फिल हुआ, तब उनके साथ ट्रेन में कौन था? तो आप शरीमान स्वरगवासी जी की बेटी हैं वह बरवाला भी कितना अंधा है उसको डालिया जिसके दुनिया में रोने वाले हैं और मुझे देखो, चुबे देखें, मिस्टर विपिन, ट्रेन में जो पिता जी का सामान था, वो आपने पुलिस के हवाले किया लेकिन एक ब्रीफ केस नहीं किया मगर उनके सामान में तो कोई ब्रीफ केस नहीं था था, मिस्टर विपिन, और उस ब्रीफ केस में दस लाक रुपे थे दस लाक हां अब समझ में आया कि जब हम डिब्बे में दाखिल हुए तो आपकी पिताजी हार्ड अटेक में यू पड़े हुए थी हो सकता है कुछ मिनट पहले कोई चोर चक्का वो ब्रीज के वही लेकर भाग गया होगा मगर एक बात समझ में नहीं आ रही है आपकी इतनी बड़ी रखम चूरी हो गई और आप इंक्वारी के लिए पुलिस को अपने साथ लेकर लिए अगर सुराग न मिला तो पुलिस भी नहीं बता है तो आपके पिताजी के पास हेरा फेरी के रूपे रहे होंगे क्यों एक मिनिट मिस्टर विपिन मेरे पिताजी बड़े इमानदार आगमी थे समझे आप अब आप ये बताईए कि ये फ्लैक लेने के लिए आपके पास रूपे कहां से आए सिक्किम लोट्री लग गई थी आप जूट बोलते हैं जबान सवालिये आपने मुझे जूटा का है मुझे जूटा का आप क्या समझती है मेम साब क्या आपके पिताजी को लूट कर हमने ये फ्लैक सभी दाया है मैं सिस इतना जानती हूं कि मेरे पिताजी का ब्रीफ के स्ट्रेंड से चुरा अब जैसे असान फराम उस लड़की देखें अम्यास तक आइससे क्या देख रही है जाए पुलिस में बोल लगा दीजिए चरवादी ये फांची हमें जाए ना बिला वजे दूचा डंडे और पड़ जाएंगे वो दस लाक मेरे काले धन के रुपए थे साधना मैं पुलिस में नहीं जा सकता तो मैं जाओंगी पुलिस के पास पुलिस तुमसे पूछेगी तुम्हारे पिता मेरे दफ्तर में एकाउंटेंट थे वो दस लाक उनके पास हाई कहा से गया आकर में मैं ही फसुनगा ना लेकिन सेच जी कुछ तो करना ही पड़ेगा मेरे पिता जी के नाम से वो धपा दोने के लिए कैसा दब्बा किस ने लगाया इस घर के बाहर मेरे सिवा कोई नहीं जानता कि उस ब्रीफ केस में मेरे दस लाक रुपे थी लेकिन सेच जी हो सकता है कि बाद में आप खुद सोचे कि मेरे पिता जी ने कैसी बात करकी उस आधना उस नेक और इमानदार आत्मी के बारे में ऐसी घटिया बात में मरते दम तक नहीं सोच सकता और तुम भी उन रुपियों के बारे में सोच में छोड़ दो जिसके नसीब में थी मिल गए उसे ये ले 200 रुपे तु समझ गया ना करना क्या है यह कुल समझ गया आप फिकर ना करो बोलता हो ना सरकार आपका गुच्छा ख़ड़ा हो गया बालों का बालों का अरे साला इसको भी आज ही ख़ड़ा होना था सरकार, वो घर से कोई निकली देखो ख़डा कर, ख़डा कर, ख़डा कर, नमस्ते में साफ, जिस तरफ ये बस जा रही है, उसी तरफ मैं भी जा रहा हूँ आये रिक्षे में छोड़ देता हूँ No, thanks No, thanks Thank you, sir लगता है आप मुझसे नराज है आप क्यों लिक्षे से उतर गये? हो तो लिक्षा था मेम साब अगर मैने आपने आपको हवाई जास से देख लिया होता ना तो ख्रकी तोल के जब कर गया हो ता आप क्यों मैरे पीछे पड़े हैं? आचो, ठहरो जोड़ो चलो, जोड़ो, जोड़ो, क्यों बैट मेरे साथ? भगवान ने मेरी सुन ली है, मैं मने से परशाद लेकर आ रहा था, वह आपकी जुदी में किर गया, यह राभूल या तो आप एक नमर के चार सो बीस है? या बिलकुल बॉन्दू? जी मैं समया नहीं या तो आप नहीं जानते कि किस जगद कैसी बाती की जाती है या फिर जान बुछकर करते हैं कहां जाना है मैंसाब मांट रोड तुम्हारा रिक्षा इतना तंग क्यों है और चोड़ा नहीं हो सकता था संपनी बनाता है साब जाके उसको बोलो आप कहां जाएंगे मिलन मंसर वो कहां है इसी रास्ते पर है पहुंचते ही आपको बता दूंगा साब मुझे भी बता देना सरा दिये मोड़ो मैं और ये मिम साब पती-पत्मी नहीं है इस बात यहना देर में समझ में आती है तुमसे कहा था न धीरे चलाओ आपने टर्न के लिए कहा था साब मैंने तो ब्रेक मारा है ब्रेक भी मत लगाओ इस आपको समाले में हाथ वहां लग रहा है जहां नहीं लगा क्या है क्या है एकष़ गणly और जिर जाओं कि मैं अरे गिर जाओं कि मैं अरे ये गिर जाएंगी अरे चम हगर आपके रहाँ अरे मैं क्या क्या फ़शे ऑं जाओं गरमाना मैं पाते शाओत अरे अमको मारा कैसे तुमने, अरे तुमने अमको मारा कैसे, मारा कैसे, चलो, मेंसार मीजे उत्रो, चलो, बीच रास्ते में उताता, यही साजा आप लोगों की, समझे क्या, हम मार खाली को नहीं है, दंजा करने को आया है, एक पैसा भी दूगोते, तो नहीं मिला, बहुत प आप चिंता मत किजी, मैं तो हूँ अहां वो क्या कि एस जी की बस यहां से एक घंटे के बाद गुजरेगा क्या? यहां एक घंटे तक रुखना पड़ेगा टाइम कर जाएगा जी आव यहां तो जी वहां देखिए वहां बिक्कुल प्लेन समतल है वहां चले वो पेर बैठिये ना इस पे कहीं आपकी सारी मैली ना हो जाए नहीं नीचे घास है ना आपको घास पर बैठने दू? हो सकता है शर्ष्री पंडित क्यान सागर की बात सत्य हो जाए बैठिये न, ब्लीज क्या कर रही है पंडित क्यान जी वो कौन है? आपने उनका नाम नहीं सुना लेजी, बहुत बड़े जोटिशा चाहरे है पिछले हफ्ते उन्होंने मुझसे कहा था बालक, तेरे जीवन में कन्या आएगी जो तेरा भविष्य बन जाएगी और तू उसका दास एक बात उन्होंने और भी कही थी कि उसका नाम सरस्वती वाले सा से शुरू होगा आपका नाम सा से शुरू तो नहीं होता न ऐसे आपका नाम क्या है बताए न साधना सा आप वह लड़की नहीं हो सकती पंड़जीने यह भी कहा था कि उस लड़की के पिता मध्यमवरगी होंगे मदल क्लास नौक्री पेशा आपके पिता जी के पास तो लागों रुपए थे नई नई वह पैसे उनके नहीं थे वह पैसे जिनके थे उनकी यहाँ पिताजी नौकरी करते थे नौकरी? यानि की नौकरी पर जाई थे? तब तो उनकी दूसरी बात भी सत्ती निकली तब तो तुम ही हो मेरी संगीनी मैं, देखो, देखो साथमा तुम इस तरह में से मुझ न फेरो तुम ही मेरा भविश्य हो तुम ही मेरा मुस्तक्विल हो तुम ही मेरा भूचर हो और मैं, मैं अपने भविश्य के बारे में सब कुछ जानना चाहता हूँ सब कुछ, सब कुछ बताऊ सकता क्या बताऊ? यही, यही कि वाकरी तुम नौकरी ढूने के लिए निकली थे? गर में बहन, भाई, माँ है पेट पालने के लिए नौकरी तो करने पड़ीगी न कभी न करने दूँगा मैं पालूँगा उन सब को मेरा भविश्य किसी की नौकरी करे उसे सहाने ही जाएगा सुनू आज से तुम्हारी सारी जिम्मेदारियां मैं समालूँगा मैं, मेरी जिम्मेदारी है तु किस सोच में डूबी हो जान? जिम्मेदारियां जिम्मेदारी? भाई, बहन, मा ए, सुनो तो रात को मुझे बड़ा अजीब सपना है कैसा सपना? यही कि हम दोनों की शादी हो गई है और सुहाग रात कोई जगडा हो गया कैसा जगडा? यह कि तुम बच्चा चाह रही थी और मैंने का नहीं जानम बच्चा आभी नहीं सबसे पहले मुझे तुम्हारे भाई को पढ़ा लेखा कर उसको अच्छी सी नौकरी दिलवानी है फिर उसके बाद तुम्हारी बेहन के लिए अच्छा सा वर ढूनना है उसकी शादी करानी है तब हम आलाद का मूद देखने के लाइक बनेगे वैसे मैंने ताकि उन्हें पता चले कि इस दुनिया में तुम जैसा महान और नेक इंसान भी है बिलकुल ने देखो सादना बड़े बुडों ने कहा है नेक की कर और दरिया में डाल और मैं इस बात में यकीन करता हूँ क्योंकि मैं अपने किये को कभी जताता नहीं नहीं में मेरे तो कर्म बोलते हैं और फिर दीरे-दीरे माताजी को यानि कि हमारी सासी जूआ सब कुछ पता चल जाएगा ये मेरा सभागे था कि मैं तुमसे मिली और तुमसे मिलकर मैं अपने पिता जी की मौत की दुरभागे को भूल गई हूँ तुम चिंता क्यों करती हो जान मैं तुम्हें पूरी तरहां से स्वभाग्यवती बनाऊंगा लेकिन एक शर्त है तुम्हें स्वभाग्रात वाले दिन बच्चे की जिद नहीं करो पक्का वादा रहा न यहां थेरू ना देखने तुम्हें दो ना जाओ झाओ देखना यहां कुछ चूब रहा है यहां कहां अच्चे को खोल खोलो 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 अ जाओ एंद ना आपके पिताजी क्या ऐसे ही रोज देवी की पूजा किया करते हैं? हाँ, अपने धन्दे के लिए अच्छा, तो क्या आप मुझे अपनी एक फोटो दे सकेंगी? क्यों? मैं भे इसी तरह से रोज आपकी पूजा किया करूंगा डरने की बात नहीं, आला नहीं ये कान में तो फिर आप देंगी फोटो मैं देवी तो नहीं, जिसकी पूजा की जाए अरे आप देवी नहीं मेरे लिए तो महा देवी है अईसी जानदार पतिमा है, जिसकी घर के साथ साथ मन मंदिर में बिठा कर पूजा करनी चाहिए आँ, धन्यो, देवी ने मेरी पूजा सीखा कर ली, जेखे ना कहा तपका है जै देवी लक्ष्मी, जै लक्ष्मी देवी अब समझा, सपने में भी आएक दर्शन कर लेता हूँ, तो मेरी कमाई चौग नहीं हो जाती है काश के आपके साथ संपर्क भी चम जाता कैसा संपर्क? घनिष्ट, बहुत गहरा, कभी न छूटने वाला लेकिन मेरे ऐसे नसीब कहां, कि जो आप मेरे घर आके बिराचे आप न सही, तो आपकी फोटो भी सही लक्ष्मी जी, मुझे आप च्छाया देंगी क्या देंगी? देंगी ना तो आपने कान में लगा रहा है? पोल क्या मांग रहा था मेरी बेटी से? तुने क्या क्या इस बर्मंत्र फूंके है, मैंने cardi कानों से बराबर सुना है संपर्क जमाना है, अपने घर में ले जाना है खबरदार अगर ये घर से गई तो उसकी तांगे तोड़ दूँगा साथ में तेरी भी माफ कर दिजे सेट जी नादानी में भूलो गई अकेला हूँ सेट जी बच्पन में कुम्ब के मेले में माबाप छोल कर चले गए थे कुम्ब के मेले में तब से संपर्क बनाने के लिए भठक राओ भावू को गया था माफ कर दिजे सेट जी कैसे माफ कर दो तू जाने क्या क्या कह चुका है मेरी बिटिया से हाँ अगर संपर्क जमाना है तो यहीं रहकर जमाना होगा मेरा घर जमाई बन कर रहना होगा तोल मंजूर है या नहीं मंजूर है ससूर जी सॉरी डार्लिंग, ज्यादा इंतिजार तो नहीं करना पड़ा तुम्हारी बला से, कभी पार्क में बुलाते हो तो कभी समंदर के किनारे लेकिन अभी तक घर चलकर मा से मिलने की फुर्जद नहीं मिले जब भजन कीरतन गाना होगा तो मा जी से मिल लेंगे तुम्हारे साथ प्रेम गान गाने के लिए तो ये सुनसान जगा ही अच्छे छोड़ो ला मुझे जब ये मिलती हूँ एक ही भूठ सवार रहता है तुम्हारे सर पे अरे जब अपसरा सामने हो तो भूठ क्यों नहीं सवार होगा साथना रानी अब ये मसका पारिश बंद करो मेरे सर पे तो सिर्फ परिशानिया ही परिशानिया है बढ़ती जा रही है एलो तुमने मुझे समझ क्या रखा है साथना तुम्हारी किसम मेरा पर्स खाली हो गया है जरूरत पड़ी तो और दे दूँगा मैं सच्चे दिल से तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ तुम्हारा दिल तुम्हारी पर्स में है क्या मैं तुमसे रूपिय लेने लगो तो ऐसा लगिगा जैसे अपने जिसम बेच रही है तुम्हे तेखो अगर सच्चे दिल से मेरी मदद करना चाहते हो तो शादी कर लो मुझसे तो कर लेंगे शादी हम ऐसी जल्दी भी क्या है है जल्दी दिन चर चुके है मुझे क्या तो हफ्ते से ज्यादा फिर वही केस बस यही है मेरी भेंगी और यह साधना है मानना पड़ेगा आई तक अब जितनी भी केसिज लाई है उन सबसे सुन्दर है यह कैसे केस डॉक्टर क्या है पहले भी दूसरी लड़कियों को यहां लाते रहे हैं लोग अकसर ऐसे केसिज मेरे ही पास लाते हैं क्योंकि मैं अबोर्शन में एक्सपर्ट हूँ हाँ यानि गरपात कोई खास तकलिफ नहीं होगी आप आठ दस घिंड़ों में अपने घर जा सकेंगी इसका मतलब यह हुआ कि जूटे वादे करके यह दूसरी लड़कियों को भी अपनी वासना का शिकार बनाते रहे हैं और उस नीच काम में आप इनकी मदद करती रहे हैं देखो लड़की यह क्या करते हैं क्या नहीं मैं इसकी जिम्मेदार नहीं मैं तो अपना फर्स पूरा कर रही हूँ और आजकल तो गरपात की इजाज़त कानून भी देता है इजाज़त देता है परिवार नियोजन के लिए किसी कवारी लड़की की जिंदगी तबाह करने के लिए नहीं और आप भी ये मत समझेगा मिस्टर कि इस बार भी आसानी से बच निकलोगे मैं उन कमसूर औरतों में से नहीं हूँ जो तुम जैसे भेडियों का शिकार बनकर भी चुप रहती है नारी अधिकार के सामने लड़ना नहीं चानती अगर तुमने मेरे साथ द्याह नहीं किया तो इस समाज में तुम्हारा रहना में मुश्किल कर दोगी मगर कौन का रहा है इंकार देखो तुम मेरी बात तो समझे रही है देखो मेरा अपना तो घर है नहीं मैं ब्याकर तुम्हें कहां ले जाओंगा मैं खुद तो करन के साथ में रह रहा हूँ अभी अपना घर बनने में महिनों लग जाएंगे इसलिए तुम इससे छुटकारा पा लो हर्गिस नहीं बहुत आ चुकी तुम्हारी चिकनी चुपडी बातों में अब साफ सुन लो तुम्हें फॉरन मेरे साथ ब्या करना होगा और चप्तर घर ना मिले मैं मा की साथ रह लोगी देखो तुम भी साफ साफ सुन लो तुम मेरी मजबूरी नहीं समझ लो फिलाल मैं ब्या नहीं कर सकता भेंजी जो कह रही है वो ठीक कह रही है तुम अबर्शन करा लो ना वरना समाज की कलंक से बचने ही पाऊगी बरबाद हो जाऊगी तुम मैं बरबाद हो गई तो इन मिस्टर को भी चैन से जीने नहीं दूगी आरतों की सुरक्षा के लिए हैं कुछ संस्ता है उनका दर्वाजा खट खटाऊंगी इन मिस्टर की अस्रियत सारी दुनिया को बता दूंगी और आपके भी मेरी अस्लियत आप समझती है कि अबोशन करके आप अपना फर्स पुरा कर रही है जी नहीं रूपिय बटो रही हैं आप पेबस अबलाओं की मुसिबत से पैसे कमा रही है एक औरत होकर भी आप इन जैसे लुटेरों को शेय दे रही है जो बोली भाली लड़कियों को प्रेम जाल में फास कर उनकी आबरू लुटते हैं और आप आप बिजनेस बढ़ाते ह चली है मुझे कलंग से बचाने औरत जात के नाम पर आप खुद एक कलंग हैं साधना ने ठीक ही कहा है मिस्टर पीपिन आप फिर ऐसे केस मेरे पास मत लाइएगा और सुनिए अगर साधना ने आपके खिलाफ कोई कदम उठाया तो मैं इसका साथ दूँगी साधना ने मेरी भी आँखे खूल दियें डॉक्टर बेहन जी मेरे भी समीर को जगा दिया है मेरी पिछली जिंदगी के लिए मेरा समीर मुझे मलामते दे रहा है आज से आज से मैं नई सिंदगी शुरू करूँगा डॉक्टर बेहन जी नहीं जिन्देगी शुरू करूंगा शाधी की तैयारी के लिए मुझे थोड़ी सी महुलत दे दू सिर्फ दो हफते उसके बाद हम हमेरे शा के लिए पत्वी पत्नी बन जाएंगे साधना तो मैरे बच्चे की मा बनने वाली बिपिल तो मैं उसके साथ फॉरण शादी कर लिनी चाहिए वरना उसकी जिन्दी की तबहा हो जाएगी बुद्धी भिष्ट हो गई है तेरी साधना यसी कंगाल से शादी करके जंजाल के सिवा कुछ नहीं मिलने का है अले सेट धनी राम की बेटी से शादी करूँगा करोण हाथ में आएंगा करोण ऐसा सुनेहरा मौका बार बार नहीं आता मैंने तुस्से कहा था न नरम विसतर पर सुनी क्या दसदर अब हमें महलों में अपनी नरम सेज के लिए तुम किसी की जिन्दगी में काटे बऔर रह हो बपिन जो बोगे वोही काटोगे एक दिन तुम्हारी ये नरम सेज कार्टो की सेज बन जाएगी हाँ अबे तु ये भाशार देना बंद कर और मेरा उससे पीछा चुड़ाने में मदद कर क्यों इस बार पीछा चुड़ारा भारी पढ़ रहा है हाँ यार बड़ी जिद्धी है कहीं उसे पता भी चलिगा कि मैं के और शादी करने वाला तो वहीं लगन मंदम में आकर हंगा मां खळा कर देगी ठैरो यह यह शादी नहीं हो सकती मैं इसके बच्चे की महावन ने वाली हूँ इसलिए मैंने सोचा है कि मैं उसे किसी गाउं में ले जाता हूँ तु मेरे साथ चलेगा वहां से मैं चुप चाप खर सका हूँगा तूसे मारो करना यहां कि मैं सिर्धी नाम की बड़ी से शारी कर लिए क्यों कैसा लगा प्लाइन है हद नीच और थर्ड क्लास है अरे पाखंडी साधना जैसे भली लड्की के साथ तो फरे मत कर हाई लगे उस बेचारी की अवे तू क्यों उसकी वकालत कर रहा है तू दोस्त मेरा या उसका यह मत भूल मंदिर में चुना दोस्ती ने बाने का समकाई आपन दोस्ती नहीं एक दोस्त के साथ दुष्मनी होगी बेपन सची दोस्ती वो है जब मैं तुम्हें गलस काम करने से रोकूं एक अच्छा इंसान बराऊ तुम्हें तुम्हें साधनाई से ही शादी करनी होगी देख उससे रास्ते से अठाने मेरी मदद कर नहीं तो इस काम के लिए गुंडे भी खरी दे जा सकते हैं क्या का गुंडे हाँ वो उसे हमेशा के लिए रास्ते सा डा देखे हैं यालिके तुम कतल कर आप है हाँ मैं उसका कचल भी करवा सकता हूं अपनी मंचल को पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता है विपिल अरे डारलिंग साथना माई डारलिंग आई लव यू सो साल जी होगी तुम मैं तो तुम्हारे ख्याल में डुबा हुआ था अगर तुम ना आती न तो तुम्हारे जुदाई में समंदर में कूटके मर गया होता अरे मेरी रानी के चेरे पर लाली आगी देखें लड़का होगा लड़का गोलूशा लड़का होगा गोलूशा मा को पता चल गया है कि मैं वो तुमसे मिलना चाहती है तुम्हें जानना चाहती है घर चल कर उसे यकीन दिला दो कि हम दोनों शादी करने वाले हैं प्लीज अरे यकीन क्या जाने मन चटपट शादी करके दिखाते हैं तुम्हारी मा से मिलने के पहले तुम मेरी मा का अशिरबात लेला है हां हम इस वक्त कहा चलते हैं ठैरिये सादना जी मज जाई ये विपन के साथ ये छल कपड कर रहा है आपके साथ अरी चुप करना यार इसे मज़ाग करने की पुरानी आदत है हम चलते हैं ना डर्लिंग यह मज़ाग नहीं है सादना जी यह भाकार है आपको मेरा यगीन कीजिए मैं भगवान की कसम कहा कर कहता हूँ बेपिन की जिंदी में ना कोई मा है ना कोई बात यह आपको अपने रास्ते से हटाना चाहता है ताकि यह किसी दौलत मन ललकी किसा शादी कर सके आरे अए जूट बोला अए पागल अै गड़ा ज्ूट बोल असाया का अगडर मेरी링 है आह मेरी खार की कसम और क्या क्या की जूट बोल रहा हूँ बोलर में जूट बोल रहा हम कि जूट बोल्ट बॉलавливाश्य लगवां लेकिन मैं इस देखिए मज़े काम जी जी ये बितन वकूफ आप चलिए खर में आपको खर सोट देता हूँ नहीं घर जाने से तो अच्छा है कि मैं समंधर में खुद कर अपनी जहान देता अब मैं किसी को अपना मूह दिखाने के काबिल ले रही साथ माजीब देखिए कमजोर मत बनिये मुझे यकीन है कोई ने कोई रास्ता निकल आएगा लेकिन मैंने मा से वाधा किया था कि मैं उसके होने वाले दामाद को अपने साथ लेकर आओंगी मा में इस करने साथ वो दामाद आप्की माता जी तक जरू पहुंचे हो ने चीं़ा चीं़ ये तो दामाद आपकी माताजी तक जरू पहुंचे हो साथ भीला जी चीं़ मुझे उम्री दे कि मैं सारी उलजुनों को सुलजा सकूँगा ये क्या किया तुम दोनों ने मा ये हूँ शर्मिंदा हूं मा जी उस गलती की इभाफी मंगता हूं आपसे जो मैं और आपकी बेटी जवानी की जोश में कर बेड़े हैं ये अब क्या कह रहे हैं मैं ठीक ही तु कह रहा हूं हम दोनों शादी करेंगे तो क्या हुआ शादी से पहलों इस हरकत को गलती ही कहा जाएगा अब होश में तो है पूरे होश में हूँ कहा था तुम से अब हर उलजुन को सुलजाना मेरा कामरा बहुत जल्द तुम्हारी शादी हो जानी चाहिए तुम मा मन्यवाली हो ये बात अरोस पुरोस पे जार देन चुप नहीं सकती ठीक कहते हो बेटा कितनी जल्द हो से के मेरी बेटी से शादी कर लो हम कली ब्याह कर लेंगे माची अच्छा क्या अरे क्या हुआ इसे ये भाग क्यों गई चाहती होंगी उनके ब्याह की तारिक उनकी मर्जी से तैकी जाए अगर आप इजाज़त है तो मैं उन्हें समझाओ जाओ जरूर समझाओ बेटे जाओ साधना जी ये क्या किया आपने कोक में पच्छा किसी और का हो और पती कोई और बने ये कोई भली औरत स्वेकर नहीं कर सकती जब बच्चे का बाप आपका पती बनने को तैयार नहीं तो फिर हुर क्या किया जा सकता था कोई और उपाई हो तो बताई आप मुझे मैं मेरा पती बनना पड़ेगा उसे, किसी और से ब्याहन नहीं करने दूंगे उसे उसकी दखाबाजी सारी दुनिया को बता दूंगी और मेरे तरफ से आप गवाही देंगे, वो डॉक्तर गवाही देंगी मैं समाज में उसका रहना मुश्किल कर दूंगी उसके पहले वो दुनिया में तुम्हारा रहना खतम कर देगा मुझसे कह चुका है वो, कातिल गुंदे लगाएगा तुम्हारे पीछे ठीक है, कर दे खतम, मैं इसके लिए भी तयार हूँ जमाने का कलंग छेली से तो बहतर है, कि मैं मर जाओ तुम्हारे मर जाने के बाद, तुम्हारी मा और भाई भेहन का क्या होगा यह सोचा तुम्हें क्या वो खुश रह सकेंगे, कौन पाने का उन्हें भर की तुम तु बच निकलोगी, तुम्हारा कलंग, तुम्हारे अपनों को डसेगा तुम्हें जीना होगा साथना अपनी मा, भाई और बहन के लिए जीना होगा जो मैं कर रहा हूँ मुझे करने दुआ उसी में सब का भला है हम अपने भले के लिए आपके जिंदगे क्यों बर्बाद करें पत्मी की बारे में आपके अपने कुछ अर्मान होंगे घरेलू जीवन के कुछ सपने होंगे सारे सपने तूट गए सारे अर्मान मिट गए उसी दिन जब मेरी मदूने दम तोड़ा उस दिन मैं भी मर गया चलता फेड़ता हूँ, सासे लेता हूँ वगर अंदर से बिल्कुल मर चुका हूँ इस जनम में मदू के सिवा किसी और लड़की से प्यार करना मेरे लिए मुम्किन नहीं इसलिए तैय कर लिया था कि मैं कुवारा ही रहूँगा लेकि अब मैं तुम से ब्या कर सकता हूँ क्योंकि हमारी शादी तो एक समझोता होगी हम दुनों के बीच ताकि समाज में तुमारे घराने के इज़त बनी रहे मा बनने से पहले तुम्हें बती मिल जाए और तुम्हारे आने वाली संतान को बाप ये भी सोचा है कि आपको क्या मिलेगा उस समझोते से एक ऐसी पत्नी जो किसी की जूठन है ऐसी ओलाद जो आपका खुण नहीं घरेलू जीवन जो बिल्कुल बनावती होगा कुछ दिरों के बाद आप सोचेंगे कि ये कहां भज गया मन का खलेश आपसे सहा नहीं जाएगा कोई क्लेश नहीं होगा बलकि खूशियां मिलेंगे मुझे तहा साथ ना अगर इनसान समझे तो दूसरों को सुखी करने में भी एक निराना ही सुख है मतों की मौत के बाद मैं कम ही समझ नहीं पाया कि मैं क्यू जी रहूं किस लिए जिन्दा हूँ लेकिन अब जीने का मकसद मिलेगा मुझे मैं तुम सब के लिए जूँगा तुम्हारे आने वाली संतान के लिए जूँगा मैं कुछ जिंदियों के काम आ सकूँ तो मेरा जीवन सफल हो जाएगा लेकिन मुझे डर है उस नीरस जीवन से आप देरे देरे ऊप जाएंगे नहीं अपने आपर विश्वास है मुझे ब्या के बाद हम एक छट के नीचे तु सोएंगे लेकिन एक बिस्तर पर नहीं हमेशा एक परदा रहेगा तुम्हारे और मेरे बीच में कि मुबारको जीजाजी पेका हुआ है पेका अले ले ले कितना प्यारा लग रहाँ है बच्चे को कालागी का लगाऊ बहें किसी की नजर न लगे अई जीजाजी मुबारको दीबी पास आओ करन बेटे को गोद में नहीं लोगे क्या? क्यों नहीं? बच्चा बिलकुल अपने बाप पर गया है भगवान न करे क्यों नहीं? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा बेटा तुम जैसा निकले? मुझे खुशी होगी अगर ये अपने मा जैसा निकले आज जल्दी खर आईएगा पती सेवा हो रही है भावी अरे करन भाईया आज फेरा के ले कभी तो भावी को हमारे घर लेके आईए आप देवर पर हुकम चलाएंगी कभी इनसे भी कहिए आपको हमारे घर लाएं खर पहले मुझ मीठा कीजिए किस खुशी में? मेरे घर बेटा हुआ है मुबारा को करन भेया थैंक्यू भावी चलिए जी अभी चलिए अपने भाथीजे को देखने मेरा भाथीजा अरे करन भेया आपके पाटनर है भाई समान है इनका बेटा आपका भाथीजा नहीं हुआ क्या चलिए फॉरण हाँ चलेंगे चलेंगे फिर कभी अभी चलिए मैं बच्चे की मा से भी मिल लूँगी आसक दर्शनी हुए अरे सोच क्या रहे हैं चलिए ना आप उनके बच्चे को नहीं देखना चाहते क्या बच्चों से कोई भी नजर नहीं चुराया करता भावी हाँ कभी कभार बढ़ों से नजर मिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है अच्छा बग बग बंद कर चलेंगे लक्ष्मी जरह मुझे काम से फुर्सत बाला नहीं तो फिर तो में लेके चलेंगे अभी तो मुझे इससे धंदे की बाचीत करने है अब मुझे का ताक राय खड़ा खड़ा चल बहर में चलते हैं बेटे ही फुजी में कोई जश्न मश्न मनाते हैं चल लीजे भावी ये ले मेरे बेटे की परवरेश में किसी बात की कसर न रह जाए तुम्हारा बेटा तुम कुछ भोल रहे हो वेपिन मेरी धर्म पत्नी ने उसे जनम दिया है वो मेरा बेटा है सिर्फ नाम के लिए करन लोगों की आखों में धूल चौकने के लिए उस बच्चे की रवो में जिसका खून बहरा है वो उसका असलिवाब है अरे तुम तो अपने खून को गर्म में कुछल देना चाहते थे पिपिन उसे जीवन दान देने वाला मैं हूँ उसकी रक्षा करने वाला मैं हूँ बढ़ाबने ये रुपे अपने बेटे की परवरिश में खुद अपने दम पर करूँगा जानता हूँ तिरा ताम उस बेटे की परवरिश तो एक तरफ रही मेरी मदद के बिना तो उसकी मा को दो वक्त की रोटी भी रही खिला सकता क्या कहा तुम ने? हाँ बुरा ना मानो करन अपने आपको पहचाने के कोशिश करो आज तुम्हारी जिंदगी में जो भी ऐशो आराम है वो मेरी वज़ास है, मेरी देन है अगर मैने तुम्हें अपने साथ न रखा होता अपना पार्टन न बना रहा होता तो तुम्हारी हैसियत वही सलक छाप फाक के मस्त फेरी वाली क्यों हती हम शुक्रिया वेपिन मेरी अवकाद याद दिलाने का बहुत बहुत शुक्रिया मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता दगे कि मुझे भागिदार बना कर मुझ पर इतना बड़ा आइसान कर रहे है अरे मुझे उस फेरी वाले की फा के मस्ती मन्जूर है मगर आश वराम की जिंदगी के अपने खुद्दारी बेचना मन्जूर नहीं आचे तुम्हारी हो मेरी भागी जारी खतम करना पागल मत बनाओ तुम मुझे छोड़ कर नहीं जाओगे मंदिर में तुमने भागवान के सामने दोस्ती निभाने की कसम खाई थी दोस्ती निभाने की कसम खाई थी मगर काम धंदे में भागी जारी की कसम तो नहीं खाई थी निभाता रहूंगा दोस्ती लेकिन बाकी के मामलों में तुम्हारा रास्ता लग, मेरा रास्ता लग चलता हूँ छोड़ी बोतल, खाना खाने चलिए वाई, तासे मैं सिर्फ क्योंगा खाओगी तुम क्यों? आप क्यों नहीं खाएंगे? इसलिए कि मैं तुम्हें खिला सकूँ विपिन का साथ छोड़ दिया कड़की तो आएगी किसे वोई तड़क छाप फेरी वाला यह जानकर मैं बहुत खोच हुई विपिन ने का कि मैं तुम्हें दो वक्त wander के रोटी नहीं खिला सकूँगा आरे दो वक्त? क्या मैं तो तुम्हें चार वक्त थी खिला हुआ चार वक्त यह इस घर में खाने वाला है ये कौन? मुन्ने के भी उमर मेरी जैसी, पीने की है विपिन ने चैलेंज दिया है, तो आप भी आगे बढ़कर दिखाएए, कुछ करके दिखाएए खागे बढ़के, कुछ करके? क्या करके दिखाऊँ? आई तो तुम घड़ी हो? नहीं मेरा मतलब, अब आप फेरी वाले नहीं बनेंगे तो फिर क्या बने होगा? इतने दिनों से गार्मन बिजनेस में है, कुछ ने कुछ सीखा होगा अब आप अपनी खुद की नहीं डिजाइन्स तेयार कीजे घर में मशीन भी है, मैं कपड़े सी दूँगी और दूसरे फेरी वाले उस डिजाइन को पेचेंगे मैं ड्रेस डिजाइन कर तकूँगा हाँ, क्यों नहीं, मैं हूँ ना आपके साथ, हर तरह की मदद के लिए अपने आप में विश्वास चिखा कर एक बार कोशिश तो कीजिए अरे, यह क्या करने लगे आप, ना आप ले रहा हूँ नहीं डिजाइन का ड्रेस तयार करने के कोई मॉडल की जरूद होती न तो, हुँ तो, हुँ तो, हुँ तीस भात पच्छीश यह उपर का नाप लेना पड़ेगा तभी ठेस बनेगा न देखे जी, ऐसी चुई में ख़़ी रहोगी तो कैसे चलेगा तो, में यह कहा था कि त्रेस में बनाओ तन के ख़़े जाई और हाथ उपर कर लीजी प्लीज प्लीज यह सांस लेना कम कीजिए प्लीज क्या हुआ कुछ नहीं तो भी राज से भाग क्यों गई नाप लेना बागी है आए न कल यह भी ठीक है नाप लेने से फायदा क्या ट्रेस बनाने के लिए प्लाव अगेरे की जरुद पर्टी है फिलाल पैसे कहा से आएंगे कितने रुपे लगेंगे यह कोई तीन चार्स दो रुपे खोज आएगा कुछ न कुछ पगवान जरूर मदद करेगा आएगो पाएगा ऑएगleo करेणि क्यूआ कर्षो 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 यह रुपए मेरे तक्यबे कैसे है? यह चाहि लीजी अरे रुपए यहां कैसे? भगवान जब देता है तो छपपर फाड़ के देता है हमारे छपपर में तो जरार तक नहीं और तुम के मेरा ख्याल है तुम्हारे कानों में बालिया हुआ करती थी सिर्फ खयाल है यकिन नहीं हमें साथ रहते हुए महिनों बीद गए यानि के थी बालिया और वो बालिया बेच कर तुम्हें रुपए लाई हो ना? बेची नहीं गिर्वी रखी है अब ये रुपए हमारे काम आएंगी वो बालिया किस काम की? ये तुमने अच्छा नहीं क्या सतना इस वक्त में बहुत छोटा मैसूस कर रहा हूं ये घर चराने के लिए तुम्हारे जेवर वेके लानत है मुझ पर अच्छे आप फुजूल परेशान हो रहे हैं मेरे लिए बेकार है सारे जेवर मेरा शिंगार देखने वाला है ही कौन आपका कारोबार चल पड़े तो छुड़ा लाएंगी वो बालिया अब चेट पर चाई पीकर जाए बाजार और जरूरी सामान लाकर जुच जाए अपने काम में है हूँ अश्य के साथाम अचर जाए अश्य के साथानाथ एक नई लगोटि लाओ प्हलवा चींगे हमें भीगोटें देखो क्यातान तो फिर गोद में क्यों लिआ, पालने में ही रहने दिते बाप के बाहों से बढ़े काौं सा पाल ना हो सकता वीटएगेख लिए अब तूहीं बाहों में नहिrire ना होगा ज़री है? सिर्त इसके लिए मुझे दीजे मुन्ना, आप कपड़े बेदल डाले पापा एक बहुत ही अच्छी केमिस की दुकान मिल ले क्या मुसीवात है यार, तुम्हे को दूसरा बाप नहीं मिलाता वक सकता हूँ, भयरा नहीं हुँ तुम बोलो क्या है पापा एक बहुत ही अच्छी टुकान मिल ले रही ह है आप क्या तुम्हे करीं लूं क्यों गार्मेंट की फैक्तरीं काली वी क्पनी record की सुन चाल के भीद लःन रहा है मोद सारे कारोबार समाव लूँगा वस आप देखते जाइन और सुनते जाइए एक दिन आपका दामाद कितना नाम और धन कमाता है कितना नाम और ढटा दासे धन तो तुम क्या सिर्व नाम और धन पैदा करने के लिए मेरे दामाद chegou तो और किस लिए बना हूं अवलाद पैदा करो, गोबरगणेश अवलाद पैदा करो, देर साल हो गए तुम्हारी शादी को, तुम्हारा ए ससूर घर में बैठे बैठे मक्षिया मार रहा है, अब इस उमर में और क्या मारेंगे ये, कुछ नहीं, मुझे एक नवासा चाहिए दिल बहलाने के लिए, क्य मंता के सागर का मती है तु, अदमा के जीवर के जोती है तु कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जिए उम्र में बिले कर जिए जीना है अब हमको तेरे लिए जीए उम्र मेरे भी ले कर जिए जीना है अब हमको तेरे लिए जीना हिए तेरे लिए जीना हिए और जीना है फिरे जीना हिए जीनाओ जीना हिए तेरे बावी आपको राप्टार्ण रापनुक्त, रापको रापनुक्त, पास्थ के दुदिता रापकाई कुछ रापकाई आपको के आपको करेंगे। मा तिर तुल हर बनी पाके तुझे जीने का सहारा वा मिना बदले मेरे जिन्दगी ये हर जाने या दिल जाने ये दिल जाने या हम जाने एहसान क्या तुने हम मर की जीना है अब हम तो तेरी ले जीए उम्र मेरे जेकर जीए जीना है अब हम तो तेरी ले कि बाप हम तरी जाने कर वा तो गजो जयता अग अ से, मैं सम says Durham, बजय क्वक ईनकनि कॉक करुज़ मेंघ sपय cरिक कुक क्वक में युध भाइवा, बाइवा, उयार बाइवा,י। क्वक पेसक फ्सकाया बाधर प carbon के क्में चूना थ्स आऊ, क्षा बाक शरम जाने ने ने ना मुच्टे तमाना के मुझे तु ऐसा वारिस बने एक दिन वो मुखत का मशी अचु तरे प्यार में धुमाना दे पासु तेरे हम भी जाए हम भी जाए पासु तेरे हर कर तु खुशिया पार दिये जिना है अब हमको तेरे नी जिना है अब हम से तेरे नी प्यार में पासु तेरे नी जाए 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 बाए लाए जाए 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 आ हुआ हमारा जाए जाए में पूरा तुम और मंदिर में। क्यों, नास्तिक भी तो नहीं था। भग भी तो नहीं थे। तुम जैसों को भगवान या तो मुसीबत में या आता या जरूरत में। बिल्कु ठीक कहा करन भया। मैं तो मा बनने के लिए भगवान के चर्ण में जाने कपसे माथा टेक रही हूँ। आज इने भी साथ लाई हूँ। तो मैं तो अलाज से ज्यादा धन का मोता भी पिन। इसलिए भगवान ने धन तुम्हारी तेजूरी में पहुचाया। और बेटा मेरी गोड मेन। बड़ा ही प्यारा बेटा पाया है आपने। यह बच्चे की मां हे ना करन भीया। जा। अब चलिए ना घर। चलो। अच्छे चलते हूं। मैं जर बच्चे को प्यार तु कर लो। आ बेटा मेरी गोड में आओ। मैं पापा की गोद से किसी की गोद में नहीं जाता, मामी की गोद में भी नहीं ओए अधनाश कितनी प्यारी बाते करता है, तुम्हें भी प्यारा लगता है ना जी हाँ, बहुत प्यारा मा इंतजार कर रही होगी, अब चलिए भी सुनो तो भावी, आप और करमया ऐसा प्यारा प्यारा एक और बेटा पैदा करके हमें गुद्दे दो किसी आना था अश्रम से ले लीजी चलिए चलता हूं भावी चलो मुन्ना ए मुन्ना साधना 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 मुन्ने राजा साधना कहां चलेगे दोनो आप आगें आज सवेरी नहीं, शाम को नहीं सर्थ होना था मुन्ना का है मा आई थी, अपने साथ ले गई कल शोर जाएगी अच्छा यह गदा यहां क्यों बड़ा है? मुद्द से इतने दिनों से तुम सक्त बिस्तर बे सोती हो मेरे पदी भी तो सोते है आई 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 चाइका वक्त गूसे चुका आई कर दो कर दो तरवादा बंद रखो चुरी सेजबे अकेली तुम अब्बे मुझे नजर आती हो बंद कर दो दो अले नया परदल तरवादा बहुत पी चुके अब नहीं पेने दूंगी पती वरत धर्म का पालंग हो रहा है शरा पीने सो रोक रही है और सब लेके जो घूट पती मुद्दत से पी रहा है इसका कुछ क्या दे सबर के घूट नहीं समझे न आव मेरे साथ आव तेगो जाने में तेगो यह असीन चहरा यह रंग रूप मेरी पत्नी का है जिस पर मेरा पूरा अधिकार है तुम्हारी जवानी मुझे लुबाती है तरसाती है अपनी तरफ खीचती है फिर भी मुझे अपने आपको तुमसे दूर रखना पड़ता है लेकिन आप ही ने तो कहा था कि एक चात तिले रहकर भी हम दोनों की बीच परदा रहेगा तब मैं नहीं जानता था कि तुम्हारे रूप गोने कि मेरे मन को मुझे मेरे तिलों दिमाद पर थीरे थीरे इच्छा जाएंगे मुझे उस वचन जाजाद करो साता मेरे लिए अब तक जरा सी चाहत नहीं जागी चाहत क्या चीज़ पूजा और भक्ती भी जाप चुकी है मेरा सवबाग है कि आप जैसा कदरदान पती मिला मुझे आप सिर्फ मेरे पती ही नहीं मेरे देवता है मेरे भगवान है आप और भगवान पे मसले हुए फूल नहीं चड़ाय जाते पाप से दुशित ये बधन आपके योके नहीं मुझे देवता या भगवान समझना छोड़ो सिर्फ इंसान समझो अपना पती समझो मैं तुम में जारा से भी दोश नहीं पाता पला की कशिश पाता हूँ मिटा दू ये फासले साथना और ना मैं भागल हो जाओंगा मेरे सीने से आके लग जाओ आके लग जाओ मेरे सीने से इसे देखिए आप मदू को दिन रात अपने सीने से लगाये रखते हैं नशे की हालत में मदू का अधिकार मुझे मत दीजिए अन्याय होगा उसके साथ मैं जानती हूँ मदू के लिए आपका प्रेम कितना गहरा है कितना पवित्र है और उस प्रेम की बड़ी इज़त है मेरी नजर में इसलिए आपके और मेरे बीच का फासला मिटाने का साहस नहीं है मुझे मैं जानती हूँ कि मेरी और आपका चुका आपकी ख्वाहिश सिर्फ जिस्मानी है तुम गलत समझ रही हो साथना खलत होया सही इतना जानती हूँ कि आपकी बेचनी बढ़कर अपतड़ब बन चुकी है आपको मेरे तनमन पे हर तरह से अधिकार है वो तड़क मिटाने को अगर आप चाहे तो इस पर्दे को हटाकर उस सरफ आ सकते है मैं आपको रोकूंगी नहीं नए साथना अब तो ये पर्दा तब ही अठेगा जब तुम्हे विश्वास हो जाएगा कि तुमने मेरे तिल में अपनी जगा बना लिये और तब ये पर्दा तुम खुद अठाओगी जाओ सोजाओ लक्षमे लक्षमे आजकल जब काम से लाटता हूँ तो मैं अजीब बेसरे मूर में पाता हूँ इस तरह रोती को रहती हो कोई नया शक जागा है क्या डॉक्तर की रिपोर्ट आई है अपने नसीब पर रोती हूँ रोना तो मुझे अपने नसीब पर चाहिए मुझे तो पहली से इस शक था कि तुम बांच हो बांच? बांच कहा तुमने मुझे? तिलमिला क्यों उठे? कोई गाली तो नहीं दे मैंने वही कहा जो डॉक्तर ने अपनी रिपोर्ट पर लिखाऊगा ठीक है तुम्हे यकीन है ना कि मैं बांच हो? हजार शादिया कर लो फिर भी तुम आउलाद पैदा नहीं कर सकते क्योंकि खोट मुझ में नहीं तुम में है अच्छा? खोट मुझ में है? बेवकूफ औरत मैं आउलाद पैदा कर चुका हूँ तुझसे ब्या करने से पहले क्या? क्या कहा तुमने? हाँ और बच्चा मौजूद है इस दुनिया में बांज तू है तू तो पड़ो यह डॉक्सर की रिपोग। शादी से पहले आयाशियों का ये फ़ल दिया है भगवाने तुमें कि अब तुम बाप बनने की काबिल नहीं रहे ये समाज से तुम मर्दों का है न? अरे तुम लोग तो आसानी से दीगे मार सकते हो कि मैं दूसरी से उलाद पैदा कर चुका मगर मैं और अज़ात कैसे थाबित करूँ कि मैं बाबनने की काबिल हूँ? बोलो, बताओ मुझे तुम्हें से वह और किसके पहलों में जाओ मैं हाँ आपर प्यार को पोरा भी जवातेगा मगर तुम जवानी में बोलो अज़ा जया ज़ना छोड़ो झाज़ा झाज़ा झाल चलो चलो उठो पहले खाना खालो फिस हो जाना पापा के हाथ से खाऊंगा पापा तो दवाई पीने बैठ गया है मैं भी पीऊंगा ठीक बचे दवाई नहीं पीते तो क्या बड़े ये पीते हैं हाँ तो आप क्यों नहीं पीते सुनो तुम रोज पापा को अपने हाथ से खिलाए करो फिर वो दवाई पीना छोड़ देंगे अच्छा पापा खाना अरे बेटा आम सॉरी हम तो आपको खाना खिलाना भूली गए अभी खिला देखाएंगे आप मुझे खिलाएंगे मैं आपको अरे बेटा आपके पापा तो रोज देर से खाना खाते हैं नाई अब मेरे साथ खाना पड़ेगा रोज पेट भरके नाई बेड़ थाली में खाना कितना कम है और तुम्हारे लिए तो है और मैं और खाना परस्दूंगी पच्छे का मन रखीजे ना आप रोज मेरे साथ अब आपके तोई दवाई नहीं पिएंगे ये पट्टी जरू तरी ममी नहीं पड़ाई हुए हाँ पापा बच्छा बाप का प्रोभेशन मिन स्टा कौन सा मिनिस्टर पापा फूर्ड मिनिस्टर चल कि अधा प्यूम् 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 आख चला जड़र आएबूबरा है चलो, खाना खालो मुख नहीं है तुम्हारे लिए अब तक मैंने भी नहीं खाया कोई जरुवत नहीं है इस हैसान के अपनी नर्म सेज के लिए तुम किसी की जिंदगी में काटे बोल रहे हो पिपिन जो बोगे जो ही काटोगे एक दिन तुम्हारी नर्म सेज काटोगी सेज बन जाएगी हाँ जाएगी हाँ तुम जवानी में गोड़े हो जादो तुम जवानी में गोड़े हो जादो तुम जवानी में गोड़े हो जादो उसे कोई खास बच्चा है तुम्हारे ध्यान में मेरा मतलब कोई ऐसा बच्चा हो जो हम दोनों को पसंदो सुनो मैं तो उस बच्चे को गोड़ लेना चाहती हूँ जिसे तुम ब्यासे पहले पैदा कर चुके हो मा घरन मा गर लक्षमी वो मेरा खुन न सही कम से कम तुम्हारा खुन तो होगा उसे ले आओ घर में मुझे मालूम नहीं वो बच्चा अब कहा है मा के पास होगा और कहां मुझे ले चलो उसके पास मैं उससे समझाऊंगी मिन्नते करूंगी कि बच्चा बाप को दे दे मैं मा का सारा प्यार दूंगी उस बच्चे को मालूम नहीं लक्षमी उसकी माँ आप कहा होगी लेकिन तुम्हें वह बच्चा भी ते बहुत पहरा लगा था यह तुम्हें करन की गोद में देखा था तुम तु ऐसे कह रहे हो जैसे वह कोई एक लावारिस है करन वहिया का बेटा नहीं करन मेरा दोस्त है ना मेरा जिवरी दोस्त मैं उसे समझा लूँगा कि तु अपना वच्चा मुझे देदे एकलवाता बेटा किसी ने दिया है कभी तुम इसकी फिक्र मत करो यह मुझ पर छोड़ दो देखना एक दिन मेरा बेटा इस घर में ठेलेगा तुम्हारा बेटा मेर आनी होगा क्या हम दोनों का होगा तुम्हारा भी होगा हम दोनों का होगा कि है मुनना है वाट सूर्य देर हो गई इन इक का शट भार रख लिए चलो का रुड़ और अ हां और जाया यह जान साथ है कि वे कैसा एरे तू ठीक हो इदा भी ग्रोज स्कूल लेने आता है हम आ मेरे घर चल तुम्हारे घर? अरे हम साथ काम नहीं करते तो क्या हुआ मगर दोस्ती मरते दम तक निभाएंगे चलना प्लीज ना मैट चलो आजे मिठे पापा अंकल के पास कितनी अच्छी कार है आपके पास क्यों नहीं है अपना अपना नसीर है बेटा अंकल को कार की तमन्ना थी तो उनके पास है हीरे जैसा बेटा मेरे पास पापा यह तमन्ना क्या होती है बहुत बुरी चीज होती है बेटा उसके लिए लोग अपनों को भी ठुकरा देते हैं क्या दो बढ़ते हैं अंकल की कार में लक्ष्मी ए लक्ष्मी देख तो कौना है? अरे वुलना मेले आ मेरे पार नमस्ते भावी नमस्ते भावी ये क्या? आज फिर भावी को साथ नहीं लाए वो रवी को मैं स्कूल सी घर लेके जा रहा था के राश्ते में आपके पती देज मिल गए और हमें किड्नाप करके या ले आ आज इनके इरादे कुछ खतरनाक लगते हैं जब दोस्ते कतरा हो तो किड्नाप करना ही पड़ेगा तो मैं से लो जरा मैं इसने पड़ता हूं चलो बटे इन ममी गोद में जाओंगा बेटे इन पापा की गोद में जाओंगा बेटे इन पापा की गोद में तो रोज जाते हो आज इन मम्मी की गोद में जाओं चलो बेटे मार, मार, आए, मुद्दत के बाद यार नसीब भूआ है, दिन में पिना छोड़ दिया है मैंने, आज सिर्फ तेरी खुशी के लिए तुम जैसा दोस्त दूढने से भी नहीं मिलेगा, शराब पिलाकर रवी को मुझसे छिनना चाहते हो कैसी बात इं कर रहे हैं? तुमने भावी को पटा लिया है न, रवी को गोद लेने के लिए तुम्हें कैसे पता चला है? मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ उस वक्त ही समझिया था, जब तुमने रवी से कहा, इन ममी की गोद में जाओ मैं तो उसे कुछ शिपाओंगा नहीं करन, दुनिया में अगर कोई मेरा दोस्त है या किसी को दोस्त माना है, तो सिर्थ जे, ले बागी दुनिये पर बड़ा ऐसान किया आपने जली कटी मत सना दोस्त करन, हमारी शाजी को आज साथ बरस हो है मगर मैं बेवलाद हूँ, इसमें किसी का दोश नहीं है मेरी पुरानी आयाशियों खनतिजान, बागी तो सब कुछ हासिल कर ले आए एक नेक बीवी, जेर सरह पैसा या लिशान घर, एश्वार हम के हर छोटी बरी चीज है मगर सब बेमानी ही, हर तरफ संदाटा ही, संदाटा है इस चार देवार ही मेरे कान तरसते हैं किसी बच्चे की आवाद सुनने को, उसके खिल खिल हाट सुनने को जे चाहता है, जब मैं काम से लोटा हूँ तो तुम को मेरी विगूद में आके पाप पकड़े लेकिन नहीं जब मैं लोटता हूँ तो यह खामूश दीवारे होती है करन, तुम मेरा दुख समझ सकते हो, मेरी मदद कर सकते हो भाई मुझे मेरा मुन्ना लोटा दो बस, तुम्हारे दुख दूर होते रहे, उसके लिए कोई मरे या जीए, तुम्हारी बदा से कब तक तुम सिर्फ अपना ही सुआत देखते रहोगे विपिन, मुन्ना मेरी जीने का मकसद बन चुका है मेरी जिंदगी में जो कुछ भी खुशी है, उसी किदम से है उसे मैं तुम्हारे हवाले कर दूँ, तो मेरा क्या होगा, यह भी तुमने कभी सोचा है तुम जेल सकते हो करन, जो सहन शक्ति तुम में है, वो मुझ में नहीं तुमने साधनाए घरवालों को दुखों से बचाने के लिए कितना बड़ा त्याग किया एक त्याग हमारे लिए भी कर दो, हमारे लिए भी कर दो मेरे दोस्त लक्षम दिनलाथ तड़कती है, कि उसकी गोद, उसकी गोद भर जाए भाभी तु सिर्फ तड़कती है कि उनकी गोद भर जाए साधना की हरी भरी गोद उजल गई, तो वो तुम मर जाएगी यह तुमने सोचा भी कैसे है कि वो अपना बेटा तुम्हे देरे को राजी हो जाएगी करत, अगर तुम मजबूर करोगे तो जरूर राजी हो जाएगी तुम साधना यह गोद फिर से बढ़ देना, उससे दूसरा बच्चा देगा पेकार की बातें मत करो तुम बेपिन मुनना तुमें नहीं मिलेगा, समझ गया क्यों नहीं मिलेगा अगर तुम साधना के दूसरा बच्चा दे सकते तो कभी गादेगी या होता मेरा मुनना तुम दोनों के बीच में दिवार बन गया है क्या बकरे हो तुम और नहीं तो क्या मुन्ना साधना के पहले प्यार की निशानी जाए वो जब तक उसकी नेदरों के साम में रहेगा तब तक साधना को मेरी याद लाता रहेगा वो मेरे ख्यालों में रहेगा मत भूलो के साधना मेरी पत्नी है इस बार्ट मैं तुम्हें माफ करता हूं, लेकि नायंदा उसके खिलाफ एक लफ्स भी कहा, तो अच्छा नहीं होगा बेपनी सच्छाई कितनी कलवी होती है न, मैंने तुछ इतना कहा था कि अगर तुम्हें उलाद का इतना ही शौक है, तो अपनी उलाद पैदा करो, मेरे बेटे पर कबजा किये क्यों बैठे हो कबज़े तो तुम करना चाहते हो, मेरे बेटे पर, तुमने तो आम खाकर घोकी फेकी थी, कुड़ा कर समझकर, मैंने उसे संभाला सीचा, हरा भड़ा पोदा बनाया, और आज तुम अपना हग देदाना चाहते हो उसे परवान चानने वाला मैं हूँ बिपन, मैं हूँ मुन्ने का बाप, पानूं की नजर में भी और प्याद की रिष्टे में भी मेरा पेटा मेरे बगएर एक पल के लिए भी ने रह सकता, करन सबसे बड़ा रिष्टा होता है, खून का रिष्टा सिर्फ दस दिन के लिए, दस दिन के लिए मेरे मुन्ने को मेरे पास छोड़ दो, अगर तुम्हें ना बुला दे, तो मेरा नाम पदल देगा ये तुमारा भाम है विपन, मेरा बेटा मुझे कभी नहीं भूल सकता तो आज माकर देख लो, दस दिन के अंदर मेरा खून उसकी रगों में इस तरह पुकारेगा, कि वो तुम्हारी तरफ देखेगा भी नहीं ये मेरा चैलेंज है, करन, चैलेंज ठेक है, मुझे मन्जूर है तुम्हारा चैलेंज हरे, आज बहुत देर कर दी मुन्नी को लाने में कहां है वो, बाहर खेलने लगा है क्या मैं मुन्ने को विपिन के छोड़ा है उसकी घर? विपिन ने दावा किया था, कि 10 दिन में मुन्ना मुझे भूल कर उसे सारा प्यार देगा मुझे यकीन है कि विपिन को मुझ की खाने बड़ेगी मुझसे पुछे बगर मेरे बेटे को आप उस बदमाज के घर छोड़ा है क्या अधिकार था आपको कोई अधिकार नहीं याद दिलाने का बहुत बहुत शुक्रिया मैं तो भूली गया था मैं तो सिर्व नाम का बाप हूँ और पती भी विपिन ने भी यही कहा था माफ कर दीजी मुझे आपको अधिकार है लेकिन विपिन बड़ा चाल बास है जिस चीज़ पर उसकी नजर बढ़ जाए उसे हासिल करके ही रहता है परिशान मत हो तुम्हारा बेटा लोटा आएगा तुम्हारे पास मेरे खाथे दर दिन सबर कर लो उसके बाद मैं कभी अपना अधिकार नहीं चताऊँगा कभी नहीं कहा चले अपने जीवन साथी के पास मैं हूँ आपकी जीवन साथी सिर्फ नाम की तुम साथ रहकर भी दूर रहती हो मेरी तनहाई को दूर करती है सर्फ शराब लोग शाइड सर अच्छी है न कार अपने लुड़ने के लिए इससे भी अच्छे खिलाने लाएंगे हवाई जहाज लाना, उडने वाला हाँ, अरे भाय हम वो उडने वाला जहाज लेकर आएंगे और आज ही लेकर आएंगे, तुम उसे खूब उडाना मगर आज तुम कैसे उडाओगे आए से तुम्हारे वुवडीवाली पाप आके तुम्हें ले जाएगे आप लोग मध से भाते बेजना अ..ै मेटे व वुँ अमारी बात नहीं मानेगे इसके लिए तो तुम्हे उन्से कहना पड़ेगा कि हम नहीं जाते हम तो यहीं रहेंगे वह ठाके लेग तो उससे पहले तुम उपर दोरके चले जाना, फिर हम उने धुर्शियम धुर्शियम करके बगा देंगे निचे से ठीकिना, रभी बेटे, आगे करें भी या रस्ते भावी चारो उन तरफ मया जाल बिछा रखाय रखाय रभी को भासने के लिया मुना, पेरी जीत मेरी होगी विपिन, चलो बेटे, घर चले, नहीं मैं यहीं रोंगा मुना, मुना देख लिए अपनी जीत, अब जाओ चुपचप लोड़ चाओ मुना, पहले तो पापा को देखते ही तुम गोद में आने के लिए दोड़ पड़ते थे तो फिर आज क्यू भागना मुझसे इसलिए कि आज ममी और बाप दोनों का प्यार उसे मिल गया है अब उसे तुम्हारी ज़रुत नहीं तुम जाओ मुना, मुना, मुझे तेरी जरु से बेटे, देख तेरा ये गरीब बाप, तुझे ऐसी केमती खिलोने तो नहीं दे सकता, लेकिन जितना प्यार मैं तुझे दे सकता हूँ, तुझे यह कोहीं नहीं देगा सबकिश मिलिगा, उसे जाओ तुम नहीं छोड़ो बेपल, आजा बेटा मेरा पास, आजा, आजा, आजा करन, प्लीज प्लीज तुम जाओ, यहां से बच्छे के परेशान मत करो, मैं करता प्लीज तुम जाओ यह मुझे नहीं ठुग आ सकता बंतो पाहिए सरा भाहिएं! ब어 नह कर रहा? Zoom, Zoom, Zoom! पापा मुझे घर ले चलो, यह अंकल मुझे नहीं चाहिए बच्चे की दिल में लोग जगा कर तुम उसे अपनाना चाते थे अरे दिल जीते के लिए प्यार जगाना पड़ता है विपिन, प्यार जगाना पड़ता है और वो प्यार पाने के लिए सच्चा प्यार देना भी पड़ता है चलता हो भावी मामी! मुन्ना! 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 आ गया ना तू? लाट रहे ना अपनी मम्मी के पास? अब मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाना पापा को भी पास थोड़ा दूद पीले अरे! तेरा बदन क्यों घरम है तर में भी दर्ध है ममी मैं रोया था क्यों? तो क्यों रोया पेटे? पापा रोय तो मैं भी रोया पापा क्यों रोया? क्योंकि मैं नहीं आ रहा था कि यहीं हो Esto सब सकत सराय Sp contained in the questions अग्दान, क कर दे हांधने कीसे की की लपड़ि है अजय हूदा पुर न्रियोर वार कर दो हम हो नो हम ऑफफब हुआ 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 है तूटा हुआ मन्दिर हुआ मैं किसी के प्यार का जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया तूटा हुआ मन्दिर हुआ मैं किसी के प्यार का जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया ना कोई रस्ता मेरा, ना मेरी मंजिल कोई, फिर किस लिए जिन्दा हूँ, जिन्दगी है क्या जिन्दगी फूटा हुआ मंदिर हूँ, मैं किसी के प्यार का, जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया बीती हुई बातों की दर्ग भरी आदे हैं, रूट गए मुझ से मेरे दिल की फुशी अब तो मेरी आँखों में आशो ही आशो है डूब गए आशों में ये जिन्दगी किसको है परसकी यहां जो आशों पहुचे मेरे मैं किसको आवाज दूँ, जिन्दगी ये है क्या जिन्दगी सूटा हुआ मंदिर मैं किसी के प्यार का, जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया शाम और सहर ये आँखें किसकी राह चकती है कौन आगे अब मुझे लगाए गले वक्त जिसे लूते यूँ, जब नसीब रूते यूँ, फिर नसीब पर नजोर कोई चले रस्ता भी मिया हा तुम, मन देले हा तुम मीरा है जब कुछ तुपारा जिन्दगी ये मिझे तुन देले तुम ही मेरे मंदिर हो, तुम ही मेरे देल का मैंने तुहें फूजा है रात दिन किया मेरे मन के मंदिर में बस तेरे मूरत है दिल में जल रहा है तेरे प्यार का दिया दिल में जल रहा है तेरे प्यार का दिया तुम्हें प्यारे मुच से? हाँ सच मुच प्यारे मुच से? बेहत, दिल और जान से मेरी साथना एक बार फिर से कहो साथना, मेरी साथना मुन्ना करा क्यों रहा है? हलका सा बखार था मैंने दवा दे दी है इससे तो बहुत सेज बखार हो गया है चलो उसे दवा खाने ले जलते है सवा खाना तो बन हो चुका होगा इस वक्त अब सवेर ही ले जा सकेंगे आप चाहिए सो जाए मैं जागूँगी सारी रात अपने बेटे के पास नहीं तुमसे जादा बेटा ये मेरा है तुमने तो सिफ जनम दिया पहला मैंने इस तुमसे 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 मैं इसके पास होगा देखिया आप जब मत करिया बेटा मुनना मैं हूँ या बेटा मुनना बेटा मुनना मुनन मुनन घुमसे मुनन पुमस मुनन आप साधना, पिछली रात तुम्हें जगाने को मन नहीं हुआ, क्योंकि मैंने ही कई रातों से तुम्हारी नींद उड़ा रखी थी, मुन्ना को विपिन के घर छोड़कर, घप्राना मत, इस बार उसे डॉक्टर के पास ले जा रहा हूँ, कुछ तेरी में बापस ले आऊँगा प्रेट निगले नहीं को होगी, चले जाओ यहासिद, मुना फेरो साथना, मुझे जितना मी बुरा भला कहना चाहती हो, कहलो मगर ऐसे मुना मिलो, तुम से विश्वास कहात करके, आज मैं पच्टा रहा हूँ, काश, लक्षमी के बज़ाए, मैंने तुम से शादी की होती पखंडी, लक्षमी जैसी पती व्रता और धनवान नारी से भी शादी करके पच्टा रहे हो, तुम जैसा खुद गर्ष ढूंडे से न मिलेगा, जानती हूँ आज क्यों आए हो मेरे पास, अपने स्वार्थ के लिए, मुन्ने को हासिल करने के लिए, हाँ मुन्ने को हासिल करना चाहता हूँ, मगर इसका करन स्वार्थ नहीं है, यहारे साथ नहीं, बेटा तुम्हे अनात हश्रम से भी गोद ले सकता हूँ, फिर मुन्ना ही क्यों, इसलिए कि, वो मेरे और तुम्हारे प्यार की निशानी है, बको मत, मेरी नादानी और तुम्हारे फरेब की क्यों नहीं करन को दूसरा बच्चा दे देती, जिसकी रगो में उसी का खुन हो, अपने आपको क्यों धोखा दे रही यह साथना, अभी तक कही ना कहीं तुम्हारे दिल में मेरे लिए जगा बाग की है, इसलिए तुम करन को प्यार नहीं दे सकें, सिर्फ प्यार ही नहीं, मैंने उन्हें भक्ती भी दी है, उनकी उपासना की है, पूजा करती हूँ मैं उनकी, उस देवता पर तुम्हारी जूठन चराई जाए, यह साहस मैं कभी नहीं कर सकी, मेरी जगा उनके चरलों में है, बाहु में नहीं, तो ठीक है, करो अपने उस देवताव की पूजा, लेकिन उसके साथ साथ, अपने बेटे के बारे में भी सोचो, उसके भविश्च के बारे में सोचो, करन उसे क्या देख सकेगा, अगर मेरा मुन्हा मेरे पास पलेगा, तो करोडों की जाएधात का वारिस पलेगा, अगरी छाओ पड़ी, तो वो भी तुमारे जैसा शैतान ही बनेगा, करन जैसा फरिष्टा अपने बेटे को एक नेक इनसान बनाएगा, देखो साथना, तुम अच्छी तरह जानती हो कि मुन्हा मेरा बेटा है, उसे मेरे हवाले करता, वरना मैं साबित कर सकता हूँ कि मु कि तुम शादी से पहले माँ बनने वाली थी, देखो साथना, अगर मामला कोड में गया, तो तुम कलंक कनी कहला होगी, और तुम्हारा बेटा व्यवचार की संतान नाजायस आउलाद कहलाएगा, खामोश, कोई भी आउलाद नाजायस नहीं होती, नाजायस होते उसके पाप के तालुकास, हमारे समाज में मा का कलंक आउलाद को भी चकर लेता है, इसलिए मैं कहता हूँ, मेरा मुन ना मुझे देदे, कलंक की दर से अगर मैं भागती रही, तो सारा जीवन उस जर से छुटकारा नहीं मिलेगा मुझे, मैं पालूँगी अपने बेटी को, और ह जब तुम अपने मकसद के लिए कदम कदम पर जाल साजी करते हो, तो क्या ये मा अपने बेटे को तुमारे जाल से बचाने के लिए एक जूट नहीं बोल सकती, जरूर बोलूँगी, शपत की बंदीशों में मा की ममता नहीं जखरी जा सकती, अदालत में जूट बोलना इत पानी में डूट मरो, कौम सा सवाल, यही कि जो शक्स जवानी में ही बरसों तक अपनी बीवी को बच्चा देने के काबिल न रहा, वो मुन्ने का बाप कैसे हो सकता है, डॉक्टरों से जाच करवाई जाए कि ना मर्ध है, कोई मेरी बीवी पर हाथ उठाए, तो मैं उसके ह काट कर रख दो, तुम्हारे साथ मैंने दोस्ती निभाने की कसम कही थी, इसलिए मजबूर हूँ, आज के बाद मैं तुम्हारी शकल भी नहीं देखना चाता, देख लो यहां से, करण, तुम तो अच्छी तरह से जानते हो, जिस चीज की मैं खाहिश करता हूँ, उसे हासिल कर ही लेता हूँ, और पिर, मुन्ना तुमेरी अब इलाशा है, ए बगवान, इसे तो तेज बुखार है, सुनिये, सुनिये, ज़र जल्दी उठिये, मुन्ने को बहुत तेज बुखार है, हाथ भी नहीं उठा सकता, मैं डॉक्टर को लेकिया तो, मैं ब्रेन फीवर है, यानि सरसाम हो चुका है, जान बचाने के लिए इसी वक्त एक खास इंजक्शन लाना होगा, इतनी रात को दवा की दुखाने तो बंध होगी, फिर भी मैं लेकर ही हाऊँगा, बेपिन, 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 बेपिन ६ेपिन, बेपिन, बेपिन, जल्ली चल मुने साथ, मुझे इस कर भी तो त rant तो टेरी सकशन रहत है, उस बच्चे की जान बजाने के लिए जिसकी चाहत तुम्हें भी है, निमोनिया का बुखार मुन्ने के साथ चड़ गया है, दुक्तर ने कहा कि ये विदेशी इंजेक्शन फॉरण लेया हो, क्या, कैलाफान, इसका मतलब है मुन्नेक ते बिद बहुत जादा खराब है, मुन्ने के समखा कर कहो, उसका भुखार ठीक होते ही, तुम मेरे बेटे को मेरे हावाले करता होगी जिस बच्चे को तुम अपना खून कहते हो, उसकी जान पर बनी है, और तुम्हें इस वक्त सौदेबाजी सुची है मुन्ने को हासल करने का इस से अच्छा मुखा और भामे लिखा, और मैं यह मुखा अपने हाच से नहीं घमाऊँगा मेरे जीते जी तुम मुन्य को कभी हसन नी कर से गुगे विविंद पर एक बात वा सुन लो जब तक मैं जंदा हूँ मैं मुन्य को मन ले नी दोगा उसके लिए इंजेक्शन मैं पाताल से भी निकाल नोगा करन लक्षपी करन शोकी चाभी निकालो कहा है पाताल से भी मैं मैंढ़ी शोकże क्षार विवोर govern प्ली निकालो ओणालो हुआ हुआ है अगर बच्चे को वो इंजक्शन नहीं दिया गया तो पहचाना जम्बू दादा तेरे कारण परसों जेल में सरता रहा आप क्याया हूँ हिसाब चुकता करने प्याज सहित जम्बू दादा मेरा बेटा बहुत बीमार है अगर फॉरन उसी ये इंजक्शन नहीं दिये गया तो मुझे इंजक्शन देदो देदू प्रीज आप का प्यार बहुत जोश्मार रहा है कल अपने सारे अर्मान निकालना जम्बू दादा मुझे अपने पेटी की कसम तुम जहां काऊगे वहां मिलूगा लेकिन इस वक्त मुझे जाने दो अरे मेरे मासूम बच्चे बच तरस खाओ मुझे इंजक्शन देदो ये जाहिए ना मेरे मैं प्लीज मेरे भाई हे ओ मैइ गॉड एक्सोचे बखार बच्चे की हालत बहुत करिक बच्चे की हालत बहुत किकल हो चुकी है जैख ए बखार डैयॉक करूँ मेरा बता ठीक हो जाए वप आज़ अईदान हो पिद़ज़ लगज़lar झाल पियर लए लए cuts काप got काप मि IR छग झाल अग्वार मेरे बेटे की जान बचते इसकी जिन्दगी इस मुठी में है डॉक्टर यह रहा इसकी जान बचाने का इन्यक्षन लाइए जल्दी दीजिए मुझे बच्चे की मां से कुछ कहना सुनो साथना मुझे जिन्दा रहे यग तुम भी चाहती और मैं भी इसके सर पर हाथ रखर कसम खाओ कि मुझे ठीक होते हैं तुम्हीं इसे में हावाहिक कर दो इस शर्ट पर ये इंजक्षन ननोगा इस वक्त एक मां की मुद्दा तरफ रही है और तुम उसे फाइदा उठाना चाहते हो देखो साथना आप लोग की इस बहस में पढ़ गए बच्चे को फॉरन इंजक्षन देना चाहिए वनना बहुत देर हो जाएगी बोलो साथना तुम मुन्ना मुझे तो की यहाँ मैं इंजक्षन लेकर वापिस चाहूँ क्यारो मेरा बिता जहां भी रहे सलामत रहे इसकी जान बचाने के लिए मैं कुछ भी कर ली अब तो इंजक्षन दीजिए जलिए यह क्यातिया मिस्टर करन आपने यह रहा वो इंजक्षन आप साथ अब कोई खत्रा नहीं है मिस्टर करन सुबह होते ही बच्चे को होश आजाएगा और जब होश आजाए तो मुझे इतला कर दीजिएगा जी अब मैं चलता हूँ अब आपी जा सकते हैं करन मेरी आखरी इलते जा सुन लो आप जा सकते हैं मेरी मेरी तुम दोनों से हाथ चोड़कर बिनती है मेरा मुन्ना मुझे दे दो मेरी सारी दौलत मेरी सारी जायदात ले लो मेरा मुन्ना मुझे दे दो मैं अपने बेटे के लिए मेरी तुम दोनों क्या आगे हाथ पसार कर भीग मांग रहा हूं ताज जुब्र तुम तु छीनना लूटना जानते थे भीग मांगना कब से सीख लिया वक्त बहुत बड़ा होता है मैंने सूचा था कि दुनिया का हर सुख दूलत से रासिल किया जा सकता है अज मेरे पास इतनी दोलत है जो करोणों के पास नहीं पर ऑलात का सुख जो करोणों के पास है मेरे पास नहीं है फिर ये इतनी सारी दौलत किस काम की बड़े काम की है विपिन तुम इस दुनिया में खाली आतायसे लेकिन जब जाओगे ना तो तुम्हारी चिता लकड़ियों पे नहीं नोटों की ठेर पे जलाई जाएगे ताने मत दुभाई मेरा बेटा मुझे दान में दे दो नहीं स्वार्थ के लिए भगवान की सजा ही है उससे तुम्हे बेटा देकर में नहीं दिया अपने बेटे को तुमने खुद बनाया है हम अपने पापों का प्राश्चित करो तुम बेपिन प्राश्चित करो तुम ठीक कहते हो कर शायद मेरे पास अब सचले ही एक रास्ता है प्राश्चित इसी मेरी भलाई है काश मुशुरू से ही तुम जैसा होता हुँआ है पुक्माद इतना खूर चल्दी करो चली चली डोकाप करो छली डोकत सहब इस चली किजिए चली डोकाप करेवाद का छल्दी केजी चली डोक्र से नंको छल्दी बलाओ वुदा सुअ मुदा प्रवर्दे का डॉक्टर साब घबराये नहीं मिस्टर करन को होश आ गया है आप वो खत्रे से बहार है आप उनसे मिल सकते हैं थैंक यू, थैंक यू, डॉक्टर अमना कैसा है? हमारा बेटा बिलकुल ठीक है हुआ आप्रों पाराओ हमारा बेटा आप भूल गूल गूल